अध्याय उनचास, धन संपत्ति पर भरोसा करना मूर्खता है। हे सब जातियों, यह सुनो। हे संसार के निवासियों, कुलीन और अकुलीन, धनी और निर्धन, तुम सब ध्यान दो। मेरा मुँह ज्ञान की बातें उच्चारेगा। मेरे हृदय का चिंतन समझ से पूर्ण होगा। मैं नीति के वचन पर कान दूँगा। मैं गाते बजाते अपनी पहेली बूझ लूँगा। क्यों मैं संकट में डरूं? जब मैं अपने विरोधियों के अत्याचार से घिर जाऊँ, जो अपनी संपत्ति पर भरोसा रखते हैं और अपने अपार धन पर अहंकार करते हैं, तब क्यों मैं भयभीत हूँ? निसंदेह मनुष्य स्वयं को खरीद नहीं सकता, वह परमेश्वर को अपने प्राण का मूल्य चुका नहीं सकता, क्योंकि उसके प्राण के उद्धार का मूल्य बहुत अधिक है। वह कभी पर्याप्त नहीं हो सकता। तब वह कैसे सदा जीवित रह सकता है? कैसे वह कब्र के दर्शन भी नहीं करेगा? मनुष्य देखता है कि बुद्धिमान भी मरते हैं, मूर्ख और मूढ़ दोनों मरकर अपना धन दूसरों के लिए छोड़ जाते हैं। उनकी कब्र ही उनका स्थायी घर है। वह पीढ़ी के लिए उनका निवास स्थान है। चाहे वे अपनी भूमि क्षेत्रों को अपने नाम से संबोधित करें। मनुष्य ऐश्वर्य में सदा नहीं रह सकता है। वह नाशवान पशु के समान है। यह उसकी ये नियति है जो झूठा भरोसा करते हैं। यह उनका अंत है जो अपने अंश में मगन रहते हैं। उन्हें भेड़ों के सदृश मृतक लोक के लिए रखा गया है। मृत्यु उनको चराने वाला चरवाहा होगी। वे सीधे कब्र में जाएँगे। उनकी देह सड़ जाएगी। मृतक लोक ही उनका निवास स्थान होगा। किंतु परमेश्वर मेरे प्राण को बचाएगा। वह निसंदेह अधोलोक की शक्ति से मुझे मुक्त करेगा। वह मुझे ग्रहण करेगा। यदि कोई व्यक्ति धनवान हो जाए, यदि उसके घर का वैभव बढ़ जाए तो मत डरना। जब वह मरेगा, तब अपने साथ कुछ भी नहीं ले जा सकेगा। उसका वैभव उसके पीछे नहीं जाएगा। यद्यपि वह अपने जीवन काल में अपने प्राण को धन्य मानता है, यद्यपि लोग उसकी प्रशंसा करते हैं कि उसने भलाई की है तो भी वह अपने मृत पूर्वजों की पीढ़ी में जा मिलेगा, जो प्रकाश को कभी नहीं देखेंगे। मनुष्य ऐश्वर्य में रहे और समझ न रखे तो वह नाशमान पशु के समान है।